नमस्कार, हम हमारे रीजनिंग के नंबर सीरीज़ के चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं और सॉल्व करते हैं कुछ नए क्वेश्चंस। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा number one, three, fifteen, question mark, sixty three, ninety nine, one forty three. अब इस क्वेश्चन में आप देखिए, इस क्वेश्चन में आप डिफरेंस नहीं ले सकते क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे कि नंबर दूर दूर है। जैसे देखिए थ्री फिफ्टीन, फिर एक्स यानी क्वेश्चन मार्क, फिर सिक्सटी फोर। तो इस क्वेश्चन में आपको एक दिखा होगा कि यहाँ पर देखिए कि जो स्क्वायर है माइनस वन हो रहा है। जैसे इसमें देखिए थ्री क्या होता है, टू का स्क्वायर माइनस वन यानी फोर का फोर माइनस वन कितना होता है, थ्री होता है, ठीक है। तो इसी प्रकार देखिए यहाँ पर फोर का स्क्वायर है माइनस वन है, यहाँ पर देखिए आप एट का स्क्वायर माइनस वन है, यहाँ पर आप देखिए हंड्रेड का स्क्वायर माइनस वन है, यहाँ पर आप देखिए सॉरी टेन का स्क्वायर माइनस वन है, यहाँ पर देखिए आप ट्वेल्व का स्क्वायर माइनस वन है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, टू का स्क्वायर माइनस वन, फिर उसके बाद थ्री का स्क्वायर नहीं है, फिर उसके बाद क्या है फोर का स्क्वायर माइनस वन है, फिर यहाँ पर देखेंगे आप तो एट का स्क्वायर माइनस वन है, फिर आप देखेंगे यहाँ पर टेन का स्क्वायर माइनस वन है और लास्ट में क्या है ट्वेल्व का स्क्वायर माइनस वन है, ठीक है। तो यहाँ पर टू फोर एट टेन ट्वेल्व, तो यहाँ पर कितना आएगा देखिए, यहाँ पर जो हमारा क्वेश्चन मार्क है वहाँ पर कितना आएगा, दो दो से नंबर आगे बढ़ रहा है। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम सिक्स का स्क्वायर करेंगे। जैसे यहाँ पर टू फोर है तो यहाँ पर कितना आएगा सिक्स आएगा और माइनस वन करेंगे, ठीक है। सिक्स स्क्वायर माइनस वन करेंगे तो सिक्स का स्क्वायर कितना होता है थर्टी सिक्स और कितना करना है माइनस वन, तो हमारा आंसर कितना आएगा थर्टी फाइव आंसर इस क्वेश्चन का आएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन में आप और एक बार मैं आपको बताता हूँ, देखिए three fifteen question mark sixty three ninety nine one forty three. इस क्वेश्चन में देखने के बाद हमें दिखा कि यहाँ पर जितने भी नंबर्स हैं ये स्क्वायर माइनस वन है, ठीक है, स्क्वायर माइनस वन है। तो सबसे पहले हमने क्या किया कि स्क्वायर स्क्वायर्स देख लिए कौन कौन से स्क्वायर है। तो यहाँ पर देखिए टू का स्क्वायर माइनस वन दिखा, यहाँ पर हमें फोर का स्क्वायर माइनस वन दिखा, यहाँ पर हमें एट का स्क्वायर माइनस वन दिखा, यहाँ पर टेन का स्क्वायर माइनस वन दिखा और यहाँ पर ट्वेल्व का स्क्वायर माइनस वन दिखा। तो दो दो से नंबर बढ़ रहे थे। फिर हमने क्या किया यहाँ पर, यहाँ पर दो चार, तो यहाँ पर हमने छः ले लिया, छः का स्क्वायर माइनस वन कितना होता है पैंतीस होता है। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए आप one twenty, ninety nine, eighty, sixty three, forty eight. तो इस क्वेश्चन में डिक्रीजिंग ऑर्डर की ये सीरीज़ है। तो हम सबसे पहले देखेंगे कि यहाँ पर क्या हो सकता है। देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या है, एक तो आप डिफरेंस ले पर स्क्वायर दिख रहे हैं, जैसे यहाँ पर देखिए इलेवन का स्क्वायर माइनस वन, टेन का स्क्वायर माइनस वन दिख रहा है दोस्तों। और एटी क्या होता है कि देखिए नाइन का स्क्वायर माइनस वन, देखिए एटी वन माइनस वन कितना होता है एटी होता है। फिर यहाँ पर एट का स्क्वायर माइनस वन दिखा और यहाँ पर देखेंगे आपको सेवन का स्क्वायर माइनस वन, तो आगे देखिए eleven ten nine eight seven, तो आगे कितना आएगा छः का स्क्वायर माइनस वन आएगा, ठीक है, छः का स्क्वायर माइनस वन आएगा, यानी कितना आंसर आएगा दोस्तों यहाँ पर सिक्स स्क्वायर माइनस वन कितना होता है थर्टी फाइव, ठीक है, थर्टी सिक्स माइनस वन कितना होता है थर्टी फाइव। तो इस क्वेश्चन में हमारा आंसर भी थर्टी फाइव आया है दोस्तों।
अब देखिए यहाँ पर आप डिफरेंस भी ले सकते हैं, अगर आप डिफरेंस लेंगे तो कितना आएगा, देखिए डिफरेंस भी ले सकते हैं, मैंने स्क्वायर से किया, पर आप डिफरेंस से भी कर सकते हैं। देखिए ये कितना होगा ट्वेंटी वन, यहाँ कितना होगा नाइनटीन, यहाँ कितना होगा थ्री, सेवनटीन होगा, और यहाँ कितना होगा फिफ्टीन होगा। तो आगे की जो संख्या होगी वो कितनी होगी, माइनस कितनी होगी, twenty one, nineteen, seventeen, fifteen, तो यहाँ पर कितना आएगा थर्टीन आएगा, ठीक है। तो फोर्टी एट माइनस थर्टीन आपको करना है, तो कितना आएगा, एट में से थ्री गया तो फाइव और यहाँ वन, ठीक है। तो ये भी आंसर कितना आ गया थर्टी फाइव आ गया। तो आप स्क्वायर से भी कर सकते हो, डिफरेंस लेके भी कर सकते हैं, मैंने दोनों तरीके से आपको बताया। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए twenty eight, thirty three, thirty one, thirty six, question mark thirty nine. तो इसमें देखिए आप इंक्रीज हो रहा है, फिर डिक्रीज होता है, फिर इंक्रीज हो रहा है और फिर क्वेश्चन मार्क और फिर क्या हो रहा है यहाँ पर इंक्रीज हो रहा है। तो हमें इस क्वेश्चन में देखा कि यहाँ पर आप देखेंगे इस प्रकार, देखिए इसमें देखिए ये इंक्रीजिंग, इंक्रीजिंग ऑर्डर में है और यहाँ पर देखिए ये भी क्या है इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, ठीक है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में है। तो आप देखिए इन दोनों में कुछ डिफरेंस है। यहाँ पर आप देखेंगे ये थर्टी सिक्स हो रहा है, ये कितना हो रहा है थर्टी नाइन। जैसे यहाँ पर देखिए इंक्रीज हुआ फिर डिक्रीज हुआ, फिर इंक्रीज हुआ और फिर डिक्रीज होगा यहाँ पर, और फिर यहाँ पर इंक्रीज, तो यहाँ पर इनका डिफरेंस लेना है। जैसे ट्वेंटी एट थर्टी वन का डिफरेंस कितना होता है थ्री का होता है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर देखेंगे ये भी थ्री का डिफरेंस हो रहा है। जैसे thirty six minus thirty three कितना होगा थ्री होगा, thirty nine minus thirty six कितना होगा ये भी थ्री होगा। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें देख दिया दिख गया है कि यहाँ पर थ्री थ्री का डिफरेंस है, तो हमें क्या करना है यहाँ पर भी थ्री का डिफरेंस ले लेना है। तो थर्टी वन प्लस थ्री कितना होगा थर्टी फोर होगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा कितना आया दोस्तों थर्टी फोर आया, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर हमारा कितना आया थर्टी फोर आया। इस क्वेश्चन में देखिए आप ट्वेंटी एट थर्टी थ्री, तो क्या हो रहा है यहाँ पर इंक्रीज हो रहा है फिर डिक्रीज हो रहा है। तो इस क्वेश्चन में हमने देखा कि यहाँ पर कुछ नंबर्स है जो इंक्रीज हो रहे हैं, जैसे ये देखिए thirty three, thirty six, thirty nine, ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में है और दो सब में कितने का डिफरेंस है थ्री थ्री का डिफरेंस है। तो हमने क्या कर लिया उसमें थ्री थ्री का डिफरेंस ले लिया। फिर यहाँ पर ट्वेंटी एट थर्टी वन, तो यहाँ पर भी आपको थ्री थ्री का डिफरेंस ले लेना है, उसकी वजह से फिर आपका आंसर आ जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप one twenty five, eighty, forty five, twenty. तो इस क्वेश्चन में पहले आपको डिफरेंस ले लेना है, तो आपको डिफरेंस देखेंगे कितना होता है। देखिए twenty plus twenty five, forty five का ये डिफरेंस है। फिर यहाँ पर आप देखेंगे कितना होता है डिफरेंस, फिफ्टी थर्टी फाइव का यहाँ पर आपको डिफरेंस मिलेगा। फिर यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको डिफरेंस कितने का मिलेगा, ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव का आपको यहाँ पर डिफरेंस मिलेगा। देखिए तो यहाँ पर दस दस का आपको डिफरेंस दिख रहा होगा, ठीक है, आपको दस दस का यहाँ पर डिफरेंस दिख रहा है। तो हमें क्या करना है, इसमें भी दस ऐड कर देने हैं, ठीक है, इसमें भी दस ऐड कर देने हैं।
तो ये कितना होगा, ये हमारा फिफ्टीन होगा, ठीक है। इसको इसमें से माइनस करेंगे तो कितना होगा, फिफ्टीन होगा। अब हमें फिफ्टीन को क्या करना है, इसमें से माइनस करना है, ट्वेंटी में से फिफ्टीन को माइनस करना है, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, ज़ीरो फाइव। तो इस क्वेश्चन का आंसर कितना आएगा, फाइव आएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर कितना आएगा, फाइव आएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर one twenty five, eighty, forty five, twenty, तो हमने सीधा सीधा इसमें क्या कर लिया, डिफरेंस ले लिया। तो हम दोनों, इन दोनों का जब हमने डिफरेंस लिया तो हमें कितना मिला, फोर्टी फाइव। इन दोनों का डिफरेंस लिया तो हमें कितना मिला, थर्टी फाइव। इन दोनों का डिफरेंस मिला तो हमें कितना मिला, ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पर देखिए दस दस से डिफरेंस हो रहा है, तो हमने क्या कर लिया, इसमें भी thirty, forty five, thirty five, twenty five, तो हमने यहाँ पर कितना ले लिया, फिफ्टीन, और इसमें से हमें माइनस कर देना है तो हमें क्या मिल जाएगा, हमारा आंसर। तो हमारा आंसर इस क्वेश्चन में फाइव। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये क्वेश्चन देखिए दोस्तों, two forty question mark one twenty, forty, ten और टू। तो इस क्वेश्चन में सबसे पहले हमें देखना है कि क्या कर सकते हैं, ठीक है, क्या कर सकते हैं, डिफरेंस ले सकते हैं नहीं, क्योंकि यहाँ पर देखिए बहुत ही कम हो रहा है, बहुत ही कम हो रहा है इसमें, तो हम डिफरेंस नहीं ले सकते। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, पीछे से शुरुआत करेंगे इस क्वेश्चन में। तो आप यहाँ पर देखेंगे टू इंटू कितना हो रहा है, ये फाइव हो रहा है, ठीक है। टू इंटू फाइव कितना हो रहा है, ये हो रहा है। फिर उसके बाद देखेंगे आप यहाँ से टू से फाइव हो रहा है, फिर टेन इंटू फोर हो रहा है, ठीक है, फाइव फोर, तो हमारी बन सकती है। फिर उसके बाद ये थ्री हो रहा है, हाँ थ्री हो रहा है। फिर उसके बाद देखेंगे यहाँ पर ये टू हो रहा है और यहाँ पर वन होगा, ठीक है। तो हमारी सीरीज़ बन चुकी है। तो हमारा कितना आएगा, वन ट्वेंटी इंटू टू, यानी टू फोर्टी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर आएगा। अब और एक बार मैं आपको बताता हूँ कि इस प्रकार ये आंसर आया। देखिए आप, जैसे हमारा सीरीज़ थी two forty question mark one twenty forty ten और टू। तो इस क्वेश्चन में देखिए पीछे से हमने शुरुआत की तो यहाँ पर इंटू फाइव हुआ तो टेन, फिर इंटू फोर हुआ तो फोर्टी, फिर इंटू थ्री हुआ तो वन ट्वेंटी, और फिर क्या करेंगे थ्री टू आ गया है तो हमने टू से मल्टीप्लाई कर देना है फिर। तो टू फोर्टी हमारा कितना आएगा, वन ट्वेंटी को अगर हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा टू फोर्टी आ जाएगा। और फिर उसके बाद क्या होगा, ये दो हो गया था, अब क्या करेंगे इसको और एक बार मल्टीप्लाई करेंगे वन से, तो टू फोर्टी इंटू वन हो गया तो टू फोर्टी हमारा ये क्या होगा, इस इसमें आएगा। तो हमारा आंसर सेटिस्फाई हो रहा है और हमारा आंसर है टू फोर्टी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है four twelve thirty six one zero eight. अब इस क्वेश्चन में आप देखेंगे तो मैंने इसमें देख लिया कि दोस्तों यहाँ पर क्या हो रहा है कि थ्री थ्री से मल्टीप्लाई हो रही है सब सीरीज़। तो हमने देखिए फोर इंटू थ्री किया तो कितना आता है, ट्वेल्व आता है। ट्वेल्व इंटू थ्री किया तो कितना आता है, थर्टी सिक्स आता है। थर्टी सिक्स इंटू थ्री किया तो कितना आता है, वन ज़ीरो एट आता है। तो हम क्या करेंगे, one zero eight into three करेंगे, कितना आएगा, ट्वेंटी फोर और ये थ्री, तो थ्री ट्वेंटी फोर हमारे इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। इस क्वेश्चन में सिर्फ आपको थ्री थ्री का मल्टीपल करना था और आपको इस क्वेश्चन में आंसर आ जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Seven, twenty six, sixty three, one twenty four, two one five, two. अब इस क्वेश्चन में आप देखिए, आपको कुछ दिख रहा है अलग टाइप का। इसमें आप देखेंगे ये एट हो सकता है, ये ट्वेंटी सेवन हो सकता है, ये सिक्सटी फोर हो सकता है, ये वन ट्वेंटी फाइव हो सकता है, ये टू सिक्सटीन हो सकता है, ये थ्री फोर थ्री हो सकता है। इसका मतलब ये क्या है, ये क्यूब्स है, ठीक है, ये क्यूब्स है। तो सबसे पहले आप देखेंगे ये कितना होता है, टू का क्यूब कितना होता है, एट, एट माइनस वन। फिर यहाँ पर देखेंगे थ्री का क्यूब माइनस वन, यहाँ पर देखेंगे फोर का क्यूब माइनस वन। तो ठीक है दोस्तों, तो ये कितना हो गया, ये फाइव का क्यूब, ये सिक्स का क्यूब, ये सेवन का क्यूब। तो हमें क्या करना है, एट का क्यूब माइनस वन, ठीक है, एट का क्यूब माइनस वन। देखिए इसमें कैसे किया हमने, सेवन कैसे आएगा, एट माइनस वन, थ्री का सेवन, थ्री का cube twenty seven minus one कितना आ जाएगा, ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा। फोर का क्यूब कितना होता है, sixty four minus one, sixty three. तो हमें क्या करना है, एट का क्यूब, एट का क्यूब कितना होता है, जैसे एट का क्यूब माइनस वन, तो एट का क्यूब कितना, पाँच सौ बारह माइनस वन, यानी कितना होता है, पाँच सौ ग्यारह। हमारा इस क्वेश्चन का आंसर आ चुका है, ठीक है, इस क्वेश्चन का हमारा आंसर आ चुका है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, four nine nineteen thirty nine. तो इस क्वेश्चन में हम सबसे पहले देखेंगे हम ये ले सकते हैं क्या, हम कुछ कर सकते हैं क्या, या इसमें कुछ हम मल्टीप्लिकेशन या डिफरेंस ले सकते हैं क्या। तो हमने सबसे पहले डिफरेंस लेके देखेंगे, फाइव, यहाँ पर टेन और यहाँ पर कितना है ट्वेंटी, ठीक है। तो इस प्रकार भी आप कर सकते हैं। देखिए five into two, ten into two, twenty into two कितना होगा, फोर्टी होगा, ठीक है। तो हमें क्या करना है, थर्टी नाइन प्लस फोर्टी करना है, ठीक है, थर्टी नाइन प्लस फोर्टी कर देना है, तो क्या आ जाएगा हमारा आंसर आ जाएगा सेवेंटी नाइन। इस क्वेश्चन का हमारा आंसर कितना है दोस्तों, सेवन। देखिए आप four nine nineteen thirty nine है ना, तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर देखिए आप इस प्रकार से तो आंसर आ जाएगा डिफरेंस से, पर मैं आपको और एक बार बताना चाहता हूँ कि आप इसको टू से डिवाइड करके प्लस वन कर दीजिए, यहाँ पर भी आप टू से मल्टीप्लाई करके प्लस वन कर दीजिए, सॉरी फोर को क्या करना है, टू से मल्टीप्लाई करके प्लस वन, तो ये आ जाएगा हमारा नाइन। फिर आपको क्या करना है, टू से मल्टीप्लाई प्लस वन, तो हमारा कितना आ जाएगा नाइनटीन। फिर आपको इसको भी टू से मल्टीप्लाई प्लस वन कर देना है, तो कितना आ जाएगा thirty eight plus one thirty nine. अब हमें इसे टू से मल्टीप्लाई करके प्लस वन कर देना है, तो thirty nine plus thirty nine कितना होता है एट, और ये वन सेवेंटी एट, तो हमारा सेवेंटी एट और ये जो हमारा प्लस वन था ये वन, तो कितना आ चुका है दोस्तों हमारा इस क्वेश्चन में आंसर सेवेंटी नाइन। तो इस क्वेश्चन में हमने दो तरीके से इसे सॉल्व किया, सबसे पहले हमने डिफरेंस मेथड से, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर सीरीज़ बनाकर हमने इस क्वेश्चन में सॉल्व किया। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करिए, ऐसे नए वीडियो देखने के लिए S D S learning centre को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, नमस्कार।